प्यारे बच्चों, आज की कक्षा में आपका स्वागत है। आज हम करने जा रहे हैं एक ऐसा काम जो हम प्रायः करते ही रहते हैं, Chitra Varnan. जी हाँ, हम चित्र बनाते भी रहते हैं और पुस्तकों में बने सुंदर चित्रों को निहारते भी रहते हैं और यह सब करते हुए हमें बहुत आनंद आता है। चित्र मन की कितनी भावनाएं बताते हैं। चित्र हमें यह बताते हैं कि चित्र में बने हुए पात्र, चाहे वो व्यक्ति हैं या पशु पक्षी, कैसा अनुभव कर रहे हैं। हमें चित्र में देखकर यह भी समझ आता है कि वह चित्र खुशी वाला चित्र है या दुख वाला चित्र है। तो बच्चों, चित्र को देखकर उसके बारे में वाक्य लिखना ही Chitra Varnan कहलाता है। Chitra Varnan से दो कार्य होते हैं। पहला, हमारी भाषा का विकास होता है और दूसरा, हमारी कल्पना शक्ति एक विभिन्न उड़ान पर निकल पड़ती है। तो बच्चों, आइए नीचे दिए गए चित्र का वर्णन पढ़ें। शायद आज छुट्टी है, सुबह का समय है। श्रीमान गुप्ता समाचार पत्र पढ़ने में मगन है। उनका बेटा राजू खिलौने के साथ खेलने में मग्न है। बेटी नुपुर बर्तनों को कपड़े से पोंछ-पोंछ कर मेज पर रख रही है। श्रीमती गुप्ता खाना बनाने में व्यस्त हैं। नाश्ते की तैयारी चल रही है। आइए एक और उदाहरण देखते हैं इस वीडियो के माध्यम से। मेरा देश, मेरे देश का नाम भारतवर्ष है। इसे हम हिंदुस्तान भी कहते हैं। भारत एक विशाल देश है। उत्तर में हिमालय पर्वत से लेकर दक्षिण में हिंद महासागर तक और पूर्व में बंगाल की खाड़ी से पश्चिम में अरब सागर तक इसका विस्तार है। प्राकृतिक दृष्टि से देखें तो भारत एक सुंदर देश है। यहाँ बर्फ से ढके सफ़ेद पहाड़, हरे भरे मैदान और घाटियाँ, कल-कल करती बहती नदियाँ हैं। मेरे देश में घने वन भी हैं और रेगिस्तान भी। अनेक प्रकार के पशु पक्षी और लहलहाते खेत भी हैं। संसार में भारत ही ऐसा देश है जहाँ छह ऋतुएं अपने अपने समय पर आती हैं। भारत की संस्कृति अति प्राचीन है। भारत ने विश्व को साहित्य और कला की बहुत सी सौगात दी है। रामायण और वेदों की रचना इसी पवित्र भूमि पर हुई है। भारत ने ही विश्व को प्रेम और अहिंसा का पाठ पढ़ाया। भारत भूमि ऋषियों, मुनियों और शूरवीरों की भूमि है। इस विशाल देश, इसी विशाल देश है इसी भूमि पर राम, कृष्ण, गौतम, नानक, विवेकानंद, भगत सिंह और सुभाष चंद्र जैसे वीरों ने इस भारत भूमि का गौरव बढ़ाया है। भारत विविधताओं का देश है। यहाँ अनेक धर्मों, जातियों व भाषाओं के लोग रहते हैं। इस देश की सबसे बड़ी विशेषता है कि यहाँ विविधता में एकता है। सभी मिलकर प्रेम के साथ रहते हैं व देश का मान बढ़ाते हैं। तो बच्चों, अब बारी आपकी है अपनी पुस्तक में दिए चित्रों का वर्णन करने की। धन्यवाद।